गाईज, अमिता बच्चन की फिल्म सूरे वंशम और सेट मिक्स का इतना गहरा कनेक्शन है कि हम जैसे ही टीवी पर सेट मिक्स चैनल लगाते हैं, हमें जादा तर बार सूरे वंशी फिल्मी देखने को मिलती है, और यही वज़ा है कि अब यह फिल्म लोगों को mentally disturb भी करने ल विश्य में कितनी बार और इस फिल्म का टेलिकास्ट करेगा, क्योंकि हमारे पूरे परिबार को फिल्म में दिखाए गए हीरा ठाकूर की स्टोरी रट चुकी है, और अब आलम यह है कि हीरा ठाकूर और उसकी कहानी हमारी मानसिक स्थिती को खराब कर रही है, और मान लीज में आपको लगता है कि सेट्मेक्स को इस फिल्म का टेलिकास्ट बंद कर देना चाहिए, या फिर यूही जारी रखना चाहिए, कुमेंट सेक्शन में ज़रू लिखेगा, कहा जाता है कि महबत में लोग आग का धरिया तक पार कर जाते हैं, और यह बात एक बार फिर से सत स हाबित हो गई है, क्योंकि थाइलेंड के एक शक्स ने अपनी गल्फरेंड के लिए अपने पैरों से सैकडो किलोमेटर जमीन नाप दी, और वो भी उस गल्फरेंड के लिए जिसे उसने अभी तक सिर्फ वीडियो कॉल पर ही देखा है, जी हाँ गाइस, 1400 किलोमेटर दूर रह रही उसकी ये गल्फरेंड, पांच महीने पहले ही उसे टिक टॉक पर मिली थी, और टिक टॉक पर ही उसने उसे प्रपोज कर दिया था, जिसके बाद गल्फरेंड ने उसे एक चैलेंज दे दिया, कि अगर तुम मुझसे सच में इतना प्यार करते हो, तो मुझसे मिलन पैदल आओ अब यह सुनकर शायद कोई और दूसरा बॉइफरेंड होता तो गल्फरेंड से ब्रेक अप कर लेता लेकिन उस शक्स पर प्यार का जुनून इसकदर सवार था कि उसने गल्फरेंड से मिलने के लिए 1400 किलोमेटर की पैदल यातरा शुरू कर दी जिसे अब वो व वेलन टाइम पर अपनी गल्फरेंड के लिए क्या स्पेशल करने वाले हैं कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा आज कल पैसे वाले और जादा अमीर होते जा रहें लेकिन मिडल क्लास वहीं के वहीं हैं वो तरक्की नहीं कर पारे और इसकी सबसे बड़ी वज़ाए यह है कि अमीर लोग इंवेस्ट करते हैं लेकिन मिडल क्लास लोग सिरफ दिखावे में रह जाते हैं या फिर अपनी जरूरतों को पूरा करने में ही सारा पैसा खतम कर देते हैं, वो इन्वेस्ट नहीं करते हैं, अब आप डानी और अंबानी को देख लीजए, जितना ये कमाते हैं, उसमें से बहुत सारा इन्वेस्टमेंट में लगा देते हैं पैसा, इसलिए अब आपके लिए जरूरी है कि आप जितना भी पैसा कमा रहे हो उसमेंसे कुछ परसेंट इन्वेस्ट जरूर करें और इसका सबसे अच्छा तरीका है मुजल फंड क्योंकि यहां आपको किसी कमपनी के स्टोक खरीदने जितनी रिसर्च नहीं करनी पड़ती और स्पेशली आप अगर बिगिनर हैं तो इससे अच्छा तरीका आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकता है क्योंकि यहां आपका पैसा एक फंड मैनेजर और उसकी प्रोफेशनल टीम मैनेज करती है जिनने मार्किट का अच्छा एक्स्पिरियेंस होता है तो इन्वेस्टमेंट की जड़नी स्टार्ट करना चाहते हो तो बायों में लिंक हैं वहाँ पर जाएं और अपने पैसों को काम में लगाएं पर याद रहें म्यूचल फंड सा सबजेक्ट तो मार्किट रिस्क तो इन्वेस्टमेंट से पहले अपने एडवाईसर से सला जरूर ले लेना